वीडियो में हम लोग आगे बढ़े और मैं आपको loan लेने का पूरा प्रोसेस बताऊं, उसके पहले यहाँ पे आप एक प्रूफ देख सकते हैं। ये loan हमको मिला है SBI yono app की मदद से। अगर आप भी SBI के कस्टमर है तो आप घर बैठे SBI yono app की मदद से लाखों रुपए का इजीली loan ले सकते हैं। अगर आपका loan SBI yono के अंदर अप्रूव हो जाता है तो यहाँ पे आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं मांगा जाएगा, सिर्फ 10 मिनट के अंदर पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अभी आप में से काफी सारे लोग सोच रहे होंगे कि आखिर SBI yono के अंदर कौन loan ले सकता है। तो देखिए SBI yono यहाँ पे तीन कैटेगरी के अंदर loan प्रोवाइड करता है। अगर आप एक सैलरी पर्सन से तो भी आपको loan मिलेगा, अगर आप एक नॉन सैलरी पर्सन से तो भी आपको loan मिलेगा, अगर आप एक पेंशनर है, पेंशनर अकाउंट के अंदर सैलरी आता है तो भी आप यहाँ से इजीली loan ले सकते हैं। बट इसके पहले आपको SBI को बताना होगा आप एक सैलरी पर्सन से या आप एक सेल्फ एम्प्लॉय से या आप एक पेंशनर है। अगर आप एक सैलरी पर्सन से तो आपके सैलरीड अकाउंट के अंदर एक सैलरी आती होगी। अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय से तो आपको अच्छे से पता होगा कि जो भी आप बिजनेस करा रहे हैं इसके लिए आपको एक करंट अकाउंट चाहिएगा और जो भी आपकी पेमेंट रिसीव होती है उसी करंट अकाउंट के अंदर रिसीव होती होगी तो आपको loan मिलेगा। अगर आप एक पेंशनर है तो जाहिर सी बात है आपका पेंशन अकाउंट होगा और उस पेंशन अकाउंट के अंदर हर महीने की पेंशन क्रेडिट कर दी जाती होगी। अगर आप इन तीन कैटेगरी को फुलफिल करते तो आप इजीली loan ले सकते हैं। अभी मुझे पता है कि आप लोगों के माइंड में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि भाई हम कैसे पता करेंगे कि SBI से हमारा loan अप्रूव है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे दो तरीके हैं। अगर आप SBI yono use करते तो आप SBI yono के अंदर लॉगिन करेंगे तो आपको स्टार्टिंग में ही बैनर दिख जाएगा। अगर आप SBI yono use नहीं करते तो जो सबसे सिंपल तरीका है जिसका मैं खुद भी यूज करता हूँ, आपको सिंपल सा एक मैसेज टाइप करना होगा पी ए पी एल, ये आपको कैपिटल में लिखना है और आपके लास्ट चार अकाउंट नंबर है वो इसके साथ ऐड करेंगे। आपको SBI के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर से इस मैसेज को 567676 के ऊपर आपको सेंड कर देना। जैसे ही आप मैसेज करेंगे उसके कुछ टाइम पता चल जाएगा कि आपको SBI से loan मिलेगा या आपको SBI से loan नहीं मिलेगा। अगर आपका दोस्तों यहाँ से loan अप्रूव हो जाता है तो उस पैसे को कैसे आपको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं SBI से आप loan कैसे अप्लाई करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने SBI yono app open कर लिया है। यहाँ पे आपको अपना एम पिन डाल के लॉगिन करना है। अगर आपके पास इसका एम पिन नहीं है तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन है login using user name and password. तो यहाँ पे आप अपना नेट बैंकिंग का पासवर्ड भी डाल के लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपना एम पिन डाल के लॉगिन करने वाले हैं। जैसे ही आप अपना एम पिन यहाँ पे सबमिट करेंगे तो अगर आपके लिए कोई loan ऑफर रहेगा तो वो यहाँ पे आपको शो कर देगा। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे लिए यहाँ पे पचास हजार रुपए का loan अप्रूव हुआ है। तो आपको सिंपल सा यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में ही दिख जाएगा और आपको इसके ऊपर एक बार टैप कर देना है। जैसे ही आप उसके ऊपर टैप करेंगे आपके सामने एक न्यू इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे loan से रिलेटेड काफी सारी इंफॉर्मेशन आपको ये शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए नीचे एक ऑप्शन है अप्लाई नाउ, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप अपना पेन नंबर भरेंगे, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको वही भरना है जो आपके आधार कार्ड के ऊपर रहेगा। यहाँ पे देखिए राइट साइड में एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आप इसको वेरीफाई कीजिएगा।
आपका ये पिन नंबर है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, अगर ये सही है तो यहाँ पे आप येस के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप येस के ऊपर क्लिक करेंगे आपके लिए जो भी loan ऑफर रहेगा वो यहाँ पे आपको ये शो कर देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा हम पचास हज़ार रुपये का loan ले सकते हैं और कम से कम हम यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये का loan ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन की बात करूँ तो यहाँ पे हायर टाइम ड्यूरेशन हमको 72 मंथ का मिला है। कम से कम यहाँ पे आप ड्यूरेशन देख सकते हैं हमको एक मंथ का मिला है। यहाँ पे अगर मैं इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं तेरह परसेंट हमको रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने वाला है। यहाँ पे देखिए नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक डेट चुनना होगा, जिस डेट को आप ईएमआई पे करना चाह रहे हैं तो वो डेट आप यहाँ से चुनेंगे, देन ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना डेट यहाँ पे वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे इनका टर्म्स एंड कंडीशंस का पेज आएगा। आप इसको पूरा स्क्रॉल करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। देन यहाँ पे आपको एक चेक बॉक्स लगा देना है। नीचे एक ऑप्शन से कन्फर्म, आप कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कन्फर्म के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे loan से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन शो करेगा, तो आपको इसको अच्छे से चेक कर लेना है। यहाँ पे आपको ये शो करेगा कि आपका loan अमाउंट कितना है, यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन कितना है, यहाँ पे आपका ईएमआई कितना है, प्रोसेसिंग फी कितना लगने वाला है, आपका पैसा किस बैंक अकाउंट में जाएगा, ईएमआई पेमेंट स्टार्ट डेट, आपका ईएमआई कब से स्टार्ट होगा, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे ये शो करेगा। तो आप इसको अच्छे से चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए एक नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे SBI के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे भर देना है। यहाँ पे एक ऑप्शन है सबमिट, आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अपना ओटीपी सबमिट करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का मैसेज आ जाएगा। देन तुरंत के तुरंत पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी काफी अच्छी लगी होगी और आपको इजीली समझ आया होगा कि SBI के अंदर पर्सनल loan कैसे लिया जाता है और उस पैसे को कैसे अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर किया जाता है। फिर भी दोस्तों SBI से loan कैसे लेते हैं, इससे रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा एक जेन्युइन रिप्लाई देने की। चलिए मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।